कैसे आप लोग live J M I A M U B honours के लिए और J M I B L L B और A M U B L L B के लिए जो लोग तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोगों को पता ही है कि हमारा Students info जो है वो ऑनलाइन कोचिंग भी करा रहा है, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी था कि कुछ फ्री में सेशन चले ताकि बच्चों को लगे कि हाँ यहाँ पे क्या कराया जाएगा नहीं कराया जाएगा।
जाके डेढ़ करोड़ कॉलेज वॉलेज रखते
तो इस लाइव सेशन में हम तो बेसिकली पूरा डिटेल में नहीं जाके कर सकते, पूरे सिलेबस को हम लोग कवर नहीं कर सकते, लेकिन बेसिकली हम लोग क्या क्या करेंगे उस पर हम लोग बात करेंगे। तो अभी दस से पंद्रह दिन लाइव सेशन आएगा, पंद्रह से बीस मिनट का लगभग लगभग होगा, जिसमें स्टैटिक जीके पे हम लोग कवर करेंगे।
उसमें मेरे को तीन लाख रुपए तीन लाख
तो स्टैटिक जीके में भी हम लोग क्या करेंगे, बेसिकली टू मेथड पे हम लोग बात करेंगे। टू मेथड वो क्या क्या होगा, फर्स्ट वन is एलोबरेशन, ठीक है, एलोबरेशन होगा,
तो अगर मैं पंद्रह लाख रुपए खर्च करूँ
आप लोग देख सकते हैं थोड़ा सा,
जैसे ना, पहले का बताता हूँ, जब मैं मैं जब मैं पढ़ रहा था ना, तो मतलब तब मुझे घर से दस हजार रुपये मिलते थे और मेरे मामू दस हजार रुपया रखते देते थे मुझे। अब मैं अब मैं हॉस्टल हॉस्टल सब मेरा फ्री था, कुछ मतलब फूड वूड का कुछ लगता नहीं था। तो वो पाँच हजार रुपये बहुत होते थे यार तब।
तो आप लोग देख सकते हैं टू मेथड है, फर्स्ट वन is elaboration और सेकंड वन is correlation.
तो मैंने तीन लाख रुपए बना लिया, पंद्रह
ये एलोबरेशन मेथड क्या होता है और कोरिलेशन मेथड क्या होता है, इस पे हम लोगों को बात करना है। एलोबरेशन की कैसे अगर एमसीक्यूज आते हैं चार ऑप्शन के साथ तो उसको हम लोग कैसे कवर करते हैं, ठीक है।
यार तुम्हारा एक लाख रुपया ए टी एम जाता था ना दो हजार
जो एलोबरेशन मेथड होता है उसमें हम लोग एमसीक्यू को कैसे एलोबरेट करते हैं कि ये जो ऑप्शन ए और बी है नहीं है और सी जो है है, डी है तो है, फिर ये सी और डी में कैसे एलोबरेट करेंगे कि which one is the correct answer.
बारह
तो ये एलोबरेशन मेथड होता है, किसी भी एमसीक्यूज को सॉल्व करने के लिए ये मेथड बहुत फिट होता है। फिर जो दूसरा होता है कि आपके अंदर जितना कैपेबिलिटी है या आपको जितनी याद है या आपके अंदर जितनी नॉलेज है उसके अकॉर्डिंग चलते हैं, तो सेकेंड मेथड जो होता है अपना कोरिलेशन होता है, ठीक है, कोरिलेशन मेथड होता है, हम लोग इस पर बात करते हैं। एडमिशन फॉर्म एलेवेंथ का अभी मार्च ख़त्म, एंड ऑफ मार्च अप्रैल के स्टार्टिंग में आ जाएगा, ठीक है। तो अभी आप लोग ये देखिए कि एलोबरेशन और कोरिलेशन मेथड जो है इस पे हम लोग बात करेंगे, ठीक है। कैसे बात करेंगे ये, उसमें बेसिकली हम लोग देखेंगे कि ठीक है, महाराष्ट्र, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और ये जो उत्तराखंड है, यानी ये जो छः स्टेट है, महाराष्ट्र, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, ओडिशा, ये छः स्टेट आप लोग स्क्रीन पे आप लोग देख रहे होंगे। ये छः स्टेट जो है उसमें बेसिकली हम लोग बात करेंगे उसके मोन्यूमेंट्स में, यानी अगर महाराष्ट्र पे कर रहे हैं तो महाराष्ट्र के मोन्यूमेंट्स मोन्यूमेंट्स पे हम लोग डिस्कस करेंगे कि वहाँ कैसे India Gate, gateway of India है, या वहाँ अजंता केव है, एलोरा केव है, ठीक है, वो सारी चीज़ें जो भी मोन्यूमेंट्स में आएगा उस पर हम लोग कवर करेंगे उसको। फिर सर एंट्रेंस का फॉर्म कब आएंगे? नासिर एंट्रेंस का फॉर्म जो है बीए के लिए जो है, बीए कोर्स के लिए वो अप्रैल के बाद ही आएगा, ठीक है। अप्रैल में तो अपना रमज़ान है तो मे बी उसमें आ जाए या फिर ईद के बाद जस्ट आ जाएगा, ठीक है। तो फिर उसमें मोनूमेंट्स पे हम लोग डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद पार्क हो गए, फिर रिवर्स हो गए, लेक्स हो गए, C M and governor important हो जाता है, dance form basically art and culture पे फोकस करेंगे, फेमस पर्सनालिटीज़ हो गया, सोलर सिस्टम हो गया। ये फेमस पर्सनालिटीज़ जो है उसमें बेसिकली हम लोग देखेंगे आर्ट एंड कल्चर में, स्पोर्ट्स में, वो जो भी फेमस पर्सनालिटीज़ होंगे उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे।
शेयर मार्केट में इतने पैसे कमाए थे।
ये जो मोनूमेंट्स होगा तो उसमें मोनूमेंट्स में हम छः स्टेट को कवर करेंगे। तो फर्स्ट जो होगा महाराष्ट्र पे कवर करेंगे, तो कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, और जो इंपॉर्टेंट है सपोज कीजिए कि अगर गेटवे ऑफ इंडिया है तो उसमें से क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं या एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है। फिर पार्क है तो स्टेट वाइज चलेंगे उसी तरह कैसे महाराष्ट्र, दिल्ली, उत्तर प्रदेश में सब में घूमेंगे हम लोग एक एक करके।
लेकिन लोग डरते थे
फिर रिवर्स की तरफ चलेंगे सभी स्टेट में। जो हमारा ये जो छः स्टेट जो है याद रखिएगा, महाराष्ट्र, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और उत्तराखंड, ओडिशा, ये जो छः स्टेट है उसमें ही हम लोग करेंगे इन सारे टॉपिक्स को कवर, जिसमें हमारा मोनूमेंट्स होगा, पार्क होगा, रिवर्स होगा, लेक्स होगा, C M and governor, dance form होगा, आर्ट एंड कल्चर होगा, फेमस पर्सनालिटीज और सोलर सिस्टम होगा।
लॉस चला जाता ऐसे आ गया,
ये जो दस टॉपिक है ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि बी ए ऑनर्स या बी एल एल बी का या जो भी नॉर्मल एग्जाम होते हैं जामिया ए एम यू के लिए, उसमें बेसिकली यहाँ से क्वेश्चन एराइज किए जाते हैं और कैसे एराइज किए जाते हैं उस पर हम लोग बेसिकली बात करेंगे कि अगर मोनूमेंट्स में सपोज कीजिए कि दिल्ली में है इंडिया गेट है या पार्लियामेंट हाउस है या राष्ट्रपति भवन है, तो वहाँ से क्या क्वेश्चन एराइज हो सकता है।
नीचे नहीं जा सकता, उससे ऊपर मत अभी मैं
बेसिकली आपको मोनूमेंट्स के बारे में पता होगा, फेमस मोनूमेंट जो भी है उसी पे हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन वो सारे आपको पता है, लेकिन वहाँ से क्या क्वेश्चन एराइज हो सकता है तो उस तरीके से हम लोग उस पर डिस्कस करेंगे। तो आज पॉसिबल नहीं है, बेसिकली आज एक इंट्रोडक्शन क्लास रखना था जो हम लेट कर दिए, ये सुबह में ही होगा, जब भी होगा बारह से बारह से पहले ही होगा या फिर होगा तो दोपहर के बाद होगा। तो जैसे अजंता के पहले हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि महाराष्ट्र जो हमारा फर्स्ट स्टेट है, ये हमारा जैसे मोन्यूमेंट्स में फर्स्ट स्टेट में आएगा तो महाराष्ट्र आएगा।
तो वो ए टी एम उनके पास, उनके पास है भी नहीं।
तो इस महाराष्ट्र में अगर हम लोग सबसे पहले बात करें तो ये अपने को देख रहा है कि अजंता केव्स,
अभी क्या है, तो मेरा छोटा वाला
अजंता केव है तो ये क्या है, ये कहाँ सिचुएटेड है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। अजंता केव जो है,
कमा ले रहा है वो भी,
अजंता केव जो है ये सिचुएटेड ऑन औरंगाबाद।
अभी खर्च कम हो रहा है क्योंकि ज्यादातर खर्च वही कर रहा है।
ये औरंगाबाद जो कहाँ है, हम लोग पहले ही बोल दिए कि महाराष्ट्र में हम लोग चल रहे हैं, तो औरंगाबाद कहाँ है सिचुएटेड है, ये महाराष्ट्र में है, ठीक है। ये अजंता केव सिचुएटेड ऑन औरंगाबाद, ठीक है।
अभी अभी जैसे मेरे भाई यू एस जा रहे हैं
यहाँ से क्वेश्चन जो एराइज होता है बेसिकली कि इसको डिस्कवर कब किया गया था, अजंता का cave discover in the year of, तो अठारह सौ उन्नीस का जो ईयर था अठारह सौ उन्नीस में डिस्कवर किया गया था अजंता केव्स को, ठीक है। तो यहाँ से ये क्वेश्चन बनते हैं, सर क्लास नाइन का फॉर्म कब आएगी, सर जामिया का फॉर्म कब आएगा, सर जामिया का फॉर्म कब आएगा। अभी कौन सा कोर्स है आपका? अच्छा नाइन्थ का जो है अभी देखो मार्च के स्टार्टिंग में आ जाए या एंड ऑफ मार्च आ जाएगा, ठीक है।
जाएगा तो अपने वापस नहीं
तो ये डिस्कवर कब हुआ था अजंता केव? डिस्कवर जो हुआ था ये हुआ था अठारह सौ उन्नीस में, ठीक है। अठारह सौ उन्नीस में अजंता केव डिस्कवर हुआ था।
वो है तो मतलब ऐसी बात हुई तो बोला कि फिर मैंने बोला कि इस अभी तो कोर्स है,
हम लोग लास्ट में आएंगे, हम लोग बात करेंगे कि आप लोगों को क्या क्या जो भी होगा क्वेश्चन आप अपना कमेंट में जो भी है आप बता दो, वहाँ हम आंसर कर देंगे। फिर सेकंड जो क्वेश्चन होगा अजंता केव से अगर बनेगा तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट कब इसको अनाउंस किया गया था कि अजंता केव्स को कब वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंक्लूड किया गया था, तो नाइनटीन एटी थ्री का समय था जब अजंता केव्स को इंक्लूड किया गया था वर्ल्ड हेरिटेज साइट में।
अपना आराम से दिल्ली में आओ, दिल्ली आओ।
तो यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं कि Ajanta cave situated in the, तो सिचुएटेड इन the Aurangabad, ठीक है।
हाँ, रिश्ता बहुत आ रहे थे, लोग सोचते थे मुझे बताओ तुम, तुम्हें तुम्हें पसंद है तुम्हें तो तुम बताओ।
औरंगाबाद कहाँ में है? महाराष्ट्र में है। पहले ही मैं बता दिया कि यहाँ हम लोग महाराष्ट्र पे बात कर रहे हैं, ठीक है। तो औरंगाबाद महाराष्ट्र में है, तो अजंता केव्स भी वही है।
मैंने इंस्टाग्राम बता दूँ, तुम्हें कोई वो नहीं है।
और इसको कब डिस्कवर किया गया था? तो twenty eighth of April eighteen nineteen में, अट्ठारह सौ उन्नीस में इसको डिस्कवर किया गया था, खोज किया गया था।
Twenty six.
और इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट में नाइनटीन थर्टी थ्री में, उन्नीस सौ तिरासी में इसको अनाउंस किया गया था कि ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसको ऐड किया गया था।
हमारे ट्वेंटी में शादी होगी
फिर उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो जो सेकंड हमारा मोन्यूमेंट्स में आएगा, हम लोग महाराष्ट्र में बात कर रहे हैं तो अजंता केव्स के बाद अगर कुछ आता है तो वो एलोरा केव्स होगा, ठीक है।
इस जनरेशन में भी मेरी बहन मुझसे मेरे से एक साल बड़ी है बस।
एलोरा केव्स भी औरंगाबाद में ही है, क्योंकि हम लोग महाराष्ट्र में हैं अभी, तो औरंगाबाद की तरफ अभी हम लोग अजंता केव से निकले तो एलोरा केव में हम आए।
बेटी शादी होगी उसकी बेटी होगी दो साल, एक साल से दो साल, दो साल की बेटी है।
तो एलोरा केव जो है ये कहाँ सिचुएटेड है? तो ये औरंगाबाद में सिचुएटेड है, ठीक है।
मेरे से छोटी मेरी
यहाँ से जो क्वेश्चन यहाँ से भी एराइज होता है कि एलोरा केव को कब वर्ल्ड हेरिटेज साइट के लिए अनाउंस किया गया था, तो इसको जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट के लिए अनाउंस किया गया था नाइनटीन एटी थ्री में, ठीक है।
अपनी बहन दो हजार पच्चीस दो हजार पच्चीस में दो हजार
एलोरा फेमस फॉर, ये देखो यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि एलोरा किस कौन कौन से रिलीजन के लिए फेमस है, तो हिंदू, बुद्धिस्ट एंड जैनिज्म सभी का ये जो केव टेम्पल है, एलोरा केव जो है बेसिकली एक केव टेम्पल है और ये तीनों रिलीजन को डेडिकेट है, ठीक है।
मैंने दिल्ली के लिए जाना है, दो साल के लिए गल्फ जाना है। गल्फ जाना है।
तो और यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है कि एलोरा केव जो है किसके टाइम पीरियड में बनाया गया था, तो चालुक्य और राष्ट्रकूट का जो डायनेस्टी था उसके टाइम पीरियड में एलोरा केव्स को बनाया गया था।
मैं वहां जाऊंगा, वहां से जो भी पैसे सेव करके लाऊंगा।
तो बेसिकली आप लोग देख सकते हैं कि हम लोग स्टैटिक जीके पे कैसे बात करेंगे कि हमारा टू मेथड होगा, एलोबरेशन एंड कोरिलेशन। एलोबरेट कैसे करेंगे, अगर क्वेश्चन एमसीक्यूज आते हैं तो उसको हम एलोबरेट करके कैसे हम अपने करेक्ट आंसर पर पहुंचेंगे, और जो सेकंड अपना है कोरिलेशन मेथड से हम कैसे हमारे पास जितना नॉलेज है,
दो साल के लिए जाना वहां से, जो भी पैसे मैं कमाऊंगा, बीस पच्चीस लाख रुपए सेव करके लाऊंगा, कुछ खर्च नहीं करूंगा मैं। उसके बाद बीस पच्चीस लाख रुपए सेव करके दस पंद्रह लाख रुपए घर वाले का लेके जाएगा, तो तीस चालीस लाख रुपए लगा के अपनी कंपनी बिजनेस स्टार्ट करके खत्म।
ठीक है, तो इसको हम लोग कैसे
शादी करके यहीं रह जाऊंगा, फिर मैं अपने यहीं सेटल हो जाऊंगा।
कैसे हम लोग इस पे बात करेंगे, तो एलोबरेशन और कोरिलेशन मेथड होगा। हम लोग इसको डेली करेंगे। जैसा कि मैंने बताया कि ये जो टॉपिक्स है हमारे, मोनूमेंट्स हो गए, पार्क हो गए, रिवर्स हो गए, लेक्स हो गए, सी एम एंड गवर्नर हो गए, डांस फॉर्म्स हो गए, आर्ट एंड कल्चर हो गए, famous personalities and solar system. जिनको भी ये मतलब डेली लाइव सेशन करना है तो वो टाइम आपको कम्युनिटी पे, यूट्यूब कम्युनिटी पे डाल दिया जाएगा, आधा घंटा एक घंटा पहले आपको बता दिया जाएगा, फिर उसके बाद वहाँ हम लोग लाइव आके आपको क्लियर कर देंगे। फिर मोनूमेंट्स में हम लोग चलेंगे तो महाराष्ट्र, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश और उत्तराखंड, उड़ीसा वाला जो है उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया कि अभी महाराष्ट्र में है हम लोग, तो अजंता केव हो गया, फिर वहाँ एलोरा केव।